एक कदम जब मैं चलूँ तो, एक कदम जब मैं चलूँ तो थोड़ा तुम भी आगे बढ़ जाना। मन के कागज़ पर लिखे अल्फाजों को ज़रा ठहर कर तुम भी पढ़ना। गीत प्रीत के गाऊं जब तो सुर संगीत का तुम भी बनना। मेरे सपनों के इस घर को अपने जज्बातों से रंगना। ठोकर खाऊं अगर कहीं तो जरा लपक कर बाँह पकड़ना। थक जाऊं मैं अगर कभी तो गले लगाकर तुम सहलाना। मेरे मन के आंगन में तुम भी सपनों के दीप जलाना। तुम भी पूरे हो जाओगे, तुम भी पूरे हो जाओगे, मैं भी पूरी हो जाऊंगी। सुर संगीत का मैं बन जाऊं तो गीत प्रेम के तुम भी गाना। ऐसे ही मंजिल मिल जाएगी, ऐसे ही मंजिल मिल जाएगी। थोड़ा मैं बढ़ जाऊं, थोड़ा तुम भी बढ़ जाना। एक कदम जब मैं चलूं तो थोड़ा तुम भी आगे बढ़ जाना। मन के कागज़ पर लिखे अल्फाजों को ज़रा ठहर कर तुम भी पढ़ना। ये कविता गीत प्रेम के तुम भी गाना मैंने पढ़ी है एक किताब से जो मुझे भेजी थी ललिता जी ने, जिनका निकनेम मीनू भी है, ललिता उर्फ मीनू। और इनकी ये पहली किताब है, कविता संग्रह है, जिसका शीर्षक है पहचान। इस किताब में कुल इकहत्तर कविताएं हैं और ये मात्र सौ पेजेस की किताब है, हंड्रेड पेजेस हैं इस किताब में। और ये पहली ही बार ललिता जी की बहुत खूबसूरत कोशिश, बहुत ही खूबसूरत रचनाओं के साथ उन्होंने इस किताब को सजाया है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रेम पर ही उन्होंने लिखा है, और भी बहुत सारे ज़िंदगी के अलग-अलग पहलुओं पर एक माँ की दृष्टि से, एक बेटी की दृष्टि से, एक बच्चे की तरह, या फिर एक बच्चे की संवेदनाएं, या फिर एक अध्यापक शिक्षक की संवेदनाएं, बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारे एहसासों को, बहुत सारी ज़िंदगी के पहलुओं को उन्होंने अपनी कविताओं में कवर किया है। तो ये बहुत ही खूबसूरत मुझे किताब लगी और मात्र एक से दो घंटे में आप इस किताब को पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वीकेंड पर अगर आपको एक किताब चाहिए और आपको लगे कि मुझे उसे पूरे हफ्ते जॉब के बाद मतलब पेंडिंग ना रखना पड़े, एक ही हफ्ते में या एक ही दिन में पढ़कर ख़त्म कर दूँ एक ही वीकेंड पर, तो आप इस किताब को चूज़ कर सकते हैं। इस किताब को ख़रीदने के लिए आप इसे अमेज़न पर सर्च कर सकते हैं या फिर ललिता जी से खुद मैसेज करके पूछ सकते हैं कि उनकी किताब आप कहाँ से ख़रीदें। और इस किताब को पढ़ते पढ़ते एक बहुत ही सुंदर रचना मेरे सामने आई, जिसमें एक बेटी की वेदना है जो अपनी माँ से शिकायत कर रही है कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं समझाया।
अक्सर मैं भी यही कहती हूँ कि अगर माएँ बदल जाएंगी तो बेटियाँ भी बदल जाएंगी। अक्सर माएँ सोचती हैं कि बेटियों की ज़िंदगी बदल जाए, लेकिन वो खुद नहीं बदलती हैं। और उसके लिए मैंने दो लाइनें लिखी थी कि जो तुम दोगी उसे तोहफे में, वो अपने साथ ले जाएगी। तुम्हारी बेटी है, तुम्हारी गलतियाँ भी दोहराएगी। तुम हर रोज़ चाहती हो कि उस बेटी की किस्मत बदल जाए, वो परछाई है तुम्हारे, तुमसे अलग वजूद कैसे पाएगी। तो अगर माएँ बेटियों को वही सिखाती आएंगी, वही सिखाती रहेंगी जो वो खुद जी रही हैं, तो कभी भी एक स्त्री नहीं बदल पाएगी या उसकी किस्मत नहीं बदल पाएगी। तो ऐसी ही एक शिकायत एक बेटी जो अपनी माँ से कर रही है, वो लिखी है ललिता जी ने, कह देती ना एक बार, इस कविता का शीर्षक है कि पहली टोक तेरी थी माँ, पहली टोक तेरी थी माँ जिसने मुझको रोका था, लड़की होती दूजे घर की ऐसा तूने बोला था, अट्ठारह बरस ये कह कह कर ही तूने मुझको पाला था, परिवार तेरी है जिम्मेदारी तूने यह समझाया था, औरत होती परिवार की धुरी यह भी तूने बतलाया था, कह देती ना एक बार कि तेरा जीवन अपना है, कह देती ना एक बार कि तेरा जीवन अपना है, जीना तू हर पल उसको जो भी तेरा सपना है, मैं भी तो थोड़ा सरल हो जाती, मैं भी तो थोड़ा सरल हो जाती, मन की गांठें सुलझा पाती, वो घर तेरा अपना है ऐसा तूने समझाया था, उनका सुख दुख अपना है बार बार यही बतलाया था, कह देती ना एक बार, कह देती ना एक बार, अब दो घर तेरे अपने हैं, दीवारों पर अब भी बसते तेरे वो जो सपने हैं, दिल चाहे जब आ जाना अपने दिल को बहलाना, जी चाहे जब आ जाना अपने दिल को बहलाना, मैं भी थोड़ा सहज हो जाती, मैं भी थोड़ा सहज हो जाती, अपना दुख तुझसे कह पाती, पहली टोक तेरी थी माँ जिसने मुझको रोका था, जब भी जीना चाहा खुलकर फिर मैंने खुद को रोका था, सपने अब भी वहीं खड़े हैं, सपने अब भी वहीं खड़े हैं, दस्तक देते दहली पर, मन का आंगन मचल रहा है गुनगुन करते बारी पर, खोलूं कपाटिया अश्रुत कर दूं, खोलूं कपाटिया अश्रुत कर दूं, असमंजस में मैं भी हूँ, मन की सुन लूं या तेरी सुध लूं, मन की सुन लूं या तेरी सुध लूं, अंतर्द्वंद्व में मैं भी हूँ, कह देती ना एक बार, कह देती ना एक बार, तू है खुद की जिम्मेदारी, मन ही मन की ताकत है, समझा देती ना एक बार।
मन ही मन की ताकत है, समझा देती ना एक बार, मैं भी थोड़ा चतुर हो जाती, संबंधों की कूटनीति को सूझबूझ से हल कर पाती, कह देती ना एक बार क्यों तूने मुझको रोका था, क्यों तूने मुझको टोका था, पहली टोक तेरी थी माँ जिसने मुझको रोका था। तो ये बहुत ही खूबसूरत सी कविता मैंने पढ़ी। फिर से एक बार बता देती हूँ कि पहचान ललिता जी की पहली पुस्तक है और इसे आप खरीदिएगा और पढ़िएगा। Thank you so much Lalita ji for sending me this book और आपके फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए all the very best. Thank you so much. हम फिर से मिलेंगे अगली वीडियो में किसी कविता, नई किसी कहानी या नई किसी पुस्तक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।